वेलकुम टू एन अनेदर अपिसोड आफ अनबॉक्सिंग आज हम आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे वावी मेट एकसिस का जो की एक फोर लेवल फोन है काफी इंट्रेस्टिंग आपको बहुत ही साथा मजा आने वाला है इस फोन को देखकर चलिए चलते हैं वीड पार्टिसिपेट किया है तो आप जरूर जाके पार्टिसिपेट करना गाइस चलते हैं अब हमारे बॉक्स की तरफ तो पहले हम यह देखने के मिलता है हमारा इंट्रेस्टिंग स्मार्टफोन जो की काफी बड़ा है जिसको आप आ रहा हम से फोल्ड और अनफोल्ड कर जो की नॉर्मली हमें देखने को नहीं मिलता तो चलिए इसकी रापर को हटा कर इसको साइड में रख देंगे और देखेंगे हमारा बॉक्स कंटेंट इस बॉक्स में हमें मिलता है एक वाइट कलर में एक चार्जिंग अडैप्टर जो की 55W का है जो की काफी अच्छी बात है तो और हमें देखने को मिलता है यह ताइप-C to ताइप-C USB केबल काफी अच्छी कॉलिटी का और हमें देखने को मिलेगा और इस बोक्स में है एक येटfoinfig जो कि है टाइप C वाला आपको फोन में 3.5 mm वाला जैक नहीं मिलेगा इस ब्लैक बॉक्स में हमें मिलेगा एक सिन इजेक्टर पिन जो कि यहां पर है और एक है यह केस काफे इंट्रेस्टिंग है यह जो कि हाड मेटरियल से बना है और फोल्डेट फोन के लिए एक्स्ट्रा से दी गई है क्योंकि आपको मार्केट में ऐसी केसेस देखने को नहीं मिलेंगी अब चलते हैं हमारे स्मार्टफोन की तरफ जो कि काफे इंट्रेस्टिंग सा है तो यह साइट में पावर बटन है फिंगर प्रिंट सेंसर के साथ जो कि काफी फास्ट काम करता है और उपर की तरफ आपको एक आयाय ब्लास्टर और एक नॉस कैंसेलेशन माइक देखने को मिलेगा और नीची के तरफ यह टाइप सी चार्जिंग पोर्ट और यह है एक स्पीकर देखिए आप इस फोन को काफी इंट्रेस्टिंग है ना इसको ऐसे फोल्ड और अन्फोल्ड करने में और यह बटन टिप बतावाते ही यह फोन अन्फोल्ड हो जाता है इसके डिस्प्ले की तो यह काफी जादा इंट्रेस्टिंग है बहुत बड़ी एक ब्रिजल लेस डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है ओव एल इडी का इसमें जो डिस्प्ले है वह अन्फोल्डेट सिचुएशन में 8 इंचिस का है और फोल्डेट सिचुएशन में 6.6 जिच का जो की काफी एक मजेदार बात है और इसको एक फोल्ड और अफोल्ड करन में काफी जादा मज़ा आता है जो कि एक बटन दबाते ही सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपकर्जा लेकिन क्वाइट यह इवियर इसमें आपको क्वाट कैमरा सिट्प मिलेगा 40 MP ed1.8 एपरचर के साथ मेन कैमरा, एट मेंगाइपिक्षइल, एफ 2.4 एपरचर के साथ टैली फोटो लेंज और 16 तू डिभरड़ी, एफ 2.2 एप्रचर के साथ अल्टरा वाइट और एक 3DTA F depth कैमरा दिया गया फोर में फसिल का इसकी जो क्यामेरा पर्फॉर्मेंस है वो काफी ज्यादा अच्छी हा और इंटेस्टरिय है मैं आपको डिस्प्ले में कुछ पिक्चर्स दिखा रहा हूं जो कि इसी फोन के क्यामेरा से क्लिक की हुई है तो देखिए और पुछे कमेट में जरूर बताना कि आपको यह पिक्चर्स क्वालिटी कैसी लगी और इस फोन में आपको मिलता है 8.6 GHz का एक उक्टाकोर प्रोसेसर 8GB रैम और 512GB के इन बिल्ट स्टोरेज के साथ इसमें जो डिस्प्ले रेजुलेशन है वो 2200 x 2480 का है ज्योंकि काफी अच्छी बात है इसमें आपको सारे 4000 mh की बैटरी दे गए है और 55W के फास्ट चार्जिंग के साथ जो की काफी इंट्रेस्टिंग है जो कि 30 मिट में ही आपके फोन को 85% के चार्ज कर देता है इसमें जो प्रोसेसर मिलता है वो एक गेमिंग प्रोसेसर है जो की काफी अच्छा है एंड्रोइट 10 के उपर बेस् 15995G प्रोसेसर है और इसमें जो जीपी वह है वह माली जी 76 का है काफी अच्छी है इसमें जो फिंगर बीट सेंसर है काफी साहता फास्ट काम करती है एकुरेटली जो की सच में काफी अच्छे फिल देता है आपको इसका वेट 300 ग्राम के आसपास है थोड़ा है लेकिन इत अच्छे फिचर्स के साथ तो यह तो बनता ही है और इसको एक फोल्ड करना और अनफोल्ड करना काफी ज़्यादा अच्छा लगता है तो फ्रेंज गीवव में पार्टिसिपेट जरूर करना कमेट मुझे जरूर बताना यह फोन आपको कैसा लगा मिलता है आपको आपसे नई वीडियो में एक और स्मार्टफोन के साथ